जहां अगले महीने ही देश में जी ट्वेंटी की बैठक होने वाली है, उसके अगले महीने देश में वर्ल्ड कप, क्रिकेट का वर्ल्ड कप होने वाला है। वहीं दिल्ली से कुछ ही दूरी पर, क्योंकि गुड़गांव की जब हम बात करते हैं वो दिल्ली एनसीआर रीजन ही है, दिल्ली मान लीजिए आप उसको, वहां पर इस तरह की हालत हो गई है कि हम लोगों को अपने रिश्तेदारों परिवारों से पूछना पड़ रहा है आप लोग ठीक तो हो, सेफ तो हो। और आप देखिए मनोहर लाल खट्टर जो अब बोलते हुए नजर आ रहे हैं, अब इनको समझ में आई है कि आखिर क्या करना चाहिए था।
नवभारत टाइम्स के पत्रकार शकील अख्तर कितनी पते की बात बोलते हैं, ये जरा देखिए आप। लिखते हैं, हरियाणा में जाटों द्वारा दंगों का विरोध करने और दंगाइयों का साथ देने से इनकार कर देने के बाद वहां की राजनीति देखिए कैसे बदल गई। हर नेता दंगे के खिलाफ बोल रहा है। अगर बाकी समुदाय इस तरह का स्टैंड लेने लगे तो दंगा कराने वालों को वोट मिलना तो दूर, मुंह छुपाना मुश्किल हो जाएगा। दंगा किसी के पक्ष में नहीं है, केवल सांप्रदायिक पार्टी को ही फायदा होता है। जनता को दंगे से ज्यादा नुकसान और किसी से नहीं होता है। उसका काम धंधा खत्म हो जाता है। उसके असली सवाल महंगाई, बेरोजगारी से सरकारों का ध्यान हट जाता है। सरकारी अस्पताल, सरकारी स्कूल की मांग खत्म हो जाती है। बस दिमाग में नफरत ही नफरत भर जाती है और बदला लेने दूसरे पक्ष को मिटा देने के अलावा कुछ नहीं दिखता है। जेल मुकदमे भी आम लोगों पर होते हैं, बड़े लोग जो करवाने वाले हैं वो बचे रहते हैं। हर समुदाय को इस पर विचार करना चाहिए और दंगों में शामिल होने से इनकार कर देना चाहिए।
लेकिन मनोहर लाल खट्टर का जो बयान था, जो मुख्यमंत्री हैं और साथ ही जो हरियाणा के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला, उनके दोनों के बयानों में कितना जमीन आसमान का फर्क आपको दिखाई देता है और उसको समझने की कोशिश कीजिए। सुनियोजित और षड्यंत्रपूर्ण तरीके से नूह में सामाजिक यात्रा को भंग करने के लिए आक्रमण किया गया और पुलिस को भी निशाना बनाया गया, जो बड़ी साजिश की तरफ इशारा करता है। आप समझ सकते हैं कि इनका इशारा किनको आरोपी बनाने का है। वहीं दुष्यंत चौटाला, जो कि इन्हीं की सरकार में, अ, उप मुख्यमंत्री हैं, वो कहते हैं यात्रा के आयोजकों ने पूरा ब्यौरा प्रशासन को नहीं दिया था कि कितने लोग आएंगे, कहीं ना कहीं उसकी कमी के कारण ये दुर्घटना हुई, इसमें शामिल सभी लोगों पर कार्रवाई होगी। तो ये किन के ऊपर आरोप लगा रहे हैं वो भी आपको समझ आ रहा है। तो आखिर इसके पीछे की जो राजनीति है वो एक ट्वीट से मैं आपको दिखाती हूँ। रोफल गांधी नाम से हैंडल ट्वीट पे लिखते हैं, दोनों की अलग राय के कारण स्पष्ट हैं। अब सुनिएगा, मुख्यमंत्री की पार्टी की दक्षिण हरियाणा की 21 सीटों पर नजर है, जहां सांप्रदायिक तनाव से वो अपना माहौल बनाना चाहते हैं।
उप मुख्यमंत्री की पार्टी की नजर मेवात की तीन सीटों पर है, बाकी दक्षिण हरियाणा में उनका स्कोप नहीं है, तो वो उस तरह का बयान दे रहे हैं। दोनों तवे को उलट पलट कर रोटियां सेक रहे हैं, चाहते तो शांति कभी ना भंग होती। बिल्कुल सही बात कही। और जिस तरह से पत्रकार नरेंद्र नाथ ने ट्वीट करके आपके सामने ये बात रखी है कि आखिर क्या किया जा सकता था लेकिन नहीं किया गया। हरियाणा में वक्त रहते राज्य सरकार स्थिति संभाल सकती थी। ऐसे मामले में पुलिस प्रशासन को पूर्वानुमान लगाना होता है। ऐसा ही मामला पिछले साल जब उदयपुर में हुआ था, जब आतंकियों ने कन्हैया लाल का गला काटकर खून किया था, तो न सिर्फ 24 घंटे में सभी अरेस्ट किए गए, जबकि दंगा भी होने से रोका गया। ऐसे मामले में हमेशा मंशा दंगा नफरत भड़काने की होती है और तत्काल रिस्पॉन्स सबसे अहम होता है। तो जब इस बात को लेकर समझ में आया कि भैया अगले महीने जी ट्वेंटी भी है, उसके बाद क्रिकेट वर्ल्ड कप भी होने वाला है, तो इसको मणिपुर की तरह दो महीने तक आंख बंद करके नहीं देख सकते, जो कि बहुत दूर हो दिल्ली से, ये पास में है। तो अब आपको ऐसे बयान आते हुए दिखाई देने लग गए हैं। हिंदुस्तान की यह हेडलाइन पढ़िए, बीजेपी के मंत्री का नूह हिंसा में हिंदूवादी संगठनों पर ही सवाल है, यात्रा में हथियार लेकर कौन चलता है? ये सवाल जो सही सवाल पूछे जाने चाहिए थे, अब वो सही सवाल भी आ रहे हैं। केंद्रीय मंत्री और गुरुग्राम के सांसद राव इंद्रजीत सिंह ने हिंसा के लिए हिंदूवादी संगठनों पर भी हमला बोला है। उन्होंने कहा कि धार्मिक यात्रा में यदि कोई तलवार और डंडे लेकर यात्रा करता है तो यह गलत है। हथियार लेकर उस यात्रा में जा रहे थे, उससे पहले सोशल मीडिया पे पोस्ट डाल डाल के उकसा रहे थे, ऐसी ऐसी भाषा का इस्तेमाल कर रहे थे, उसका जिक्र भी हमें केंद्र में और बल्कि बीजेपी के ही एमपीज और मिनिस्टर करते हुए नजर आएंगे। Who gave weapons to the religious yatris at Nuh, asks union MOS Rao Inderjit Singh. Rao Inderjit Singh का कहना है कि उन्होंने मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर और साथ ही केंद्रीय गृह मंत्रालय को अप्रोच किया था जब उन्हें लगा कि भैया जो राज्य की पुलिस है वो इनसफिशिएंट है इस पूरी सिचुएशन को कंट्रोल करने में, और वो चाहते थे कि नूह में सेंट्रल फोर्सेस को भेजा जाए। जब ये देखने को मिला कि दोनों ही पक्षों की तरफ से प्रोवोकेशन हुआ इस पूरी सिचुएशन को और ज्यादा भयावह बनाने का, इतने खराब हालत, इतनी खराब हालात हरियाणा में शायद पहले देखने को नहीं मिली जैसे कि अब देखने को मिल रही। उसी में गुड़गांव के जो सांसद हैं और साथ ही वो union minister of state independent charge Rao Inderjit Singh, वो कहते हैं it was not right जो उस यात्रा में, उस रिलीजियस यात्रा में हिस्सा ले रहे थे, उस उसके यात्रियों के हाथ में तलवार और डंडे आखिर क्या कर रहे थे। ये बिल्कुल सही नहीं था कि वो यात्री अपने हाथों में ये सारी चीजें लेकर चल रहे थे। वो आगे बोलते हैं, किसने हथियार दिए उनको इस प्रोसेशन में ले जाने के लिए? कोई तलवार लेके जाता है प्रोसेशन में, लाठी डंडे लेके जाता है? ये सवाल उन्होंने खड़ा किया। बिल्कुल अब मैं आपको उस तरफ लेके जाती हूँ जहां पर यूपी में प्रभाकर चौधरी बरेली के एसएसपी का ट्रांसफर कर दिया गया, क्योंकि उन्होंने ऐसी ही घटनाएं रोकने में मदद की, बल्कि ऐसा ही ये, ये जो खबरें आज हम हरियाणा की पढ़ रहे हैं वो शायद हम लोग बरेली के पढ़ रहे होते, बिल्कुल यही तरह की चीजें वहां पर करने की कोशिश हो रही थी, पर इतने अच्छे तरीके से टैक्टफुल उन्होंने हैंडल किया। लेकिन वैसे जो काबिल अफसर होते हैं उनका कर दिया जाता तबादला। और वही सवाल जो हम कह रहे थे कि आखिर वो सारी हरकतें वहां पर क्यों की, कोई दारू पीकर वहां पे पहुंचा हुआ था, आ, मैं अभी यूपी की बात कर रही हूँ, बरेली की, वहां पर दारू पी के पहुंचा हुआ था, कोई कट्टे लेकर पहुंचा हुआ था। यही तो एक आपके पास एक बेसिस होना चाहिए, आधार होना चाहिए ना इस तरह का एक्शन लेने का। तो उन्होंने लाठियां चलवा दी थी, तितर बितर कर दिया उस पूरी भीड़ को और किसी भी दंगा फसाद को होने से एकदम रोक दिया। लेकिन फिर आगे क्या हुआ, घर भी नहीं पहुंचे थे कि उनका तबादला हो गया। और वही हरियाणा में देखिए, ये मंत्री साहब अब सवाल यही खड़ा कर रहे हैं कि आखिर इस प्रोसेशन में इनको लाठी डंडे और साथ ही तलवार ले जाने की इजाजत किसने दी? कोई प्रोसेशन में सब कुछ लेके जाता है क्या? आगे वो कहते हैं ये बिल्कुल सरासर गलत है, कोई भी प्रोवोकेशन हुई तो वो इस साइड से भी हुई थी। और आगे वो कहते हैं मैं ये नहीं कह रहा कि दूसरी तरफ से कोई प्रोवोकेशन नहीं हुई, ये बात बिल्कुल फैक्ट है, दोनों तरफ से प्रोवोकेशन हो ही रही है, दोनों तरफ से प्रोवोकेशन हो रही है। एक तरफ से पहले वीडियो डाला जाता है, दूसरी तरफ से और बोला जाता है कि तू भैया तू आके दिखा फिर हम तेरे को बताते हैं। फिर वो वहां पे प्रोसेशन के अंदर जो है लाठी डंडे और तलवारें ले लेके जा रहे हैं। जब ये सारी वो तस्वीरें हैं तो दूसरी तरफ से और प्रोवोकेशन हो रहा है, वो भी अपनी तैयारी करके पत्थरबाजी कर रहे हैं। तो ये प्रोवोकेशन तो दोनों तरफ से है ही, लेकिन इसका मकसद था क्या? ये चाहते, जैसा कि मैंने पहले बताया आपको कि पत्रकार नरेंद्र नाथ मिश्रा ने बहुत सही बात लिखी, चाहते तो इसको बहुत ही आराम से टैकल कर सकते थे 24 घंटे के अंदर अंदर, या फिर ऐसी चीज कर सकते थे कि ये होता ही नहीं। आपके सामने ऐसी सोशल मीडिया पोस्ट थी, लेकिन ये सब कुछ जो अब पुलिस वहां पर जांच कर रही है ये आपके सामने पहले से थे। तब ही रहते, समय रहते अगर आप एक्शन ले लेते तो ये सिचुएशन ही नहीं अराइज होती। लेकिन अगर आपके पास इस तरह की हिदायत होती कि भैया इन लोगों के खिलाफ आपको एक्शन लेना, तो तो आप ये सब कुछ करते। तो देखिए जिसका जिक्र अब केंद्रीय मंत्री खुद कर रहे हैं, वो कहते हैं आगे, negative thinking among the people was spread from social media posts. उन्होंने कहा कि मैंने कहा है पुलिस को कि वो प्रोब करें कि ये सब वीडियोस किसने अपलोड किए। Someone said there were videos saying, ऐसे भी वीडियोस थे कि हम लोग आ रहे हैं रिलीजियस फंक्शन में, तुम्हारा जीजा आ रहा है, इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल किया गया। और ये किनको एड्रेस कर रहे थे ना, वैसे ये भी आप अगर वो वीडियो देखेंगे, ये बिट्टू बजरंगी की वैसे बात कर रहे हैं क्योंकि उन्हीं का वीडियो में इस तरह की बातें कही गई थी, और किसको एड्रेस कर रहे हैं वो साफ दिखाई दे रहा है। और वो आगे कहते हैं कि if you can stop stop it, तुम अगर रोक सको तो रोक के दिखाओ। इस तरह की जब आप धमकियां दे रहे हैं, प्रोवोक कर रहे हैं, तो ऐसे इररिस्पॉन्सिबल वीडियोस अपलोड किए गए, इससे एक नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। उन्होंने इस बात को माना। साथ ही वो ये भी आगे बोलते हैं कि ये जो पूरा एरिया है ये मुस्लिम डोमिनेटेड है और यहाँ पर पिछले पिचहत्तर साल से आज तक कभी, मतलब पार्टीशन के बाद से पिचहत्तर साल से आज तक कभी इस तरह का कोई क्लैश देखने को नहीं मिला है। तो आखिर अभी ऐसा क्यों हुआ, कौन इसके पीछे रिस्पॉन्सिबल है? उसमें सबसे बड़ा कारण है सोशल मीडिया, क्योंकि प्रोवोकेशन मोनू मानेसर और बिट्टू बजरंगी दो लोगों के वीडियोस के साथ हुई थी। वहीं बीजेपी के Ex union minister Chaudhary Birendra Singh कहते हैं कि हम लोग ज़्यादातर यहाँ पे पीस लविंग लोग हैं अपने देश के इस पार्ट में, और इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि किसी का रिलीजन क्या है, किसी का कास्ट क्या है, हम लोग बहुत ही शांतिपूर्ण तरीके से यहाँ पर रहते हैं। लेकिन यहाँ का जो भाईचारा था जो कि बहुत स्ट्रांग था, वो इस इस बार बहुत अफेक्ट हुआ है, जो हाल फिलहाल में जिस तरह के हमने देखा, जैसे डिस्टर्बेंस क्रिएट करने के लिए कई सारी ऐसी चीज़ें हुई हैं पास्ट में, और ज़्यादा इलाबोरेट उन्होंने नहीं किया, लेकिन उन्होंने कई सारी बातों का एक जेनरिक तौर पे जिक्र किया कि हाल फिलहाल में हमने देखा कि बहुत तरह से इसको पीस को भंग करने की यहाँ पर कोशिश हुई है। मोनू मानेसर, जिसने अपने वीडियो में लगातार ये बोला कि मैं भी वहां पर आ रहा हूं, और उसने बोला कि इस यात्रा में ज्यादा से ज्यादा लोग शामिल हों। मोनू मानेसर जो कि पहले ही दो मुस्लिमों के डबल मर्डर में आरोपी है, जिससे अभी तक पकड़ा नहीं गया, उस मानस उस मोनू मानेसर ने जब इस तरह का एक सोशल मीडिया पोस्ट डाला, कई सारे लोगों को ज्यादा से ज्यादा तादाद में इकट्ठा होने को बोला एक रिलीजियस प्रोसेशन कहकर, और ये भी कहा कि मैं भी आ रहा हूं। हालांकि वो नहीं आया, लेकिन वो कह रहा था कि मैं भी आ रहा हूं। जब उसने ये बात बोली, उसके बाद उस तरफ से और ज्यादा प्रोवोकेशन हुआ, क्योंकि पहले ही पता ही है कि मोनू मानेसर किस चीज के लिए आरोपी था और उसने क्या किया था, किस क्या करने का उसके ऊपर आरोप है। और वहीं अब जब मनोहर लाल खट्टर, जब सारी की सारी तरफ से जब इतनी बैशिंग हो रही है, जब इतना खुलकर सामने आ गया है कि कैसे लॉ एंड ऑर्डर की धज्जियां उड़ गई हैं हरियाणा में उनके मुख्यमंत्री रहते हुए, तो जब उनसे मीडिया ने सवाल पूछा मोनू मानेसर के ऊपर, तो वो कहते हैं कि मोनू मानेसर को आके पकड़ना चाहे, राजस्थान में उनके ऊपर केस दर्ज है, राजस्थान पुलिस अगर उनके ऊपर कोई भी ये कार्रवाई करना चाहती है तो हमारी तरफ से उनको पूरा कोऑपरेशन मिलेगा।
जहां तक मोनू मानेसर की बात है, मोनू मानेसर के खिलाफ जो पिछला केस एफआईआर वो राजस्थान सरकार की है। राजस्थान सरकार को हमने कहा है कि जिस प्रकार की मदद उनको ढूंढने में हमारी चाहिए मदद करेंगे, तैयार है मदद करने के लिए। अब वो चूंकि राजस्थान पुलिस उसको ढूंढ रही है, कहाँ है कोई इनपुट्स हमारे पास अभी नहीं है, उनके पास है कि नहीं हम नहीं कह सकते। राजस्थान पुलिस उसके खिलाफ कार्रवाई करने के लिए स्वतंत्र है, हमारी मदद जितनी चाहिए उनको करेंगे।
यही मनोहर लाल खट्टर का मैं आपको झूठ जरा साफ साफ बता देती हूँ। अभी तो उन्होंने बड़े मजे से ये बात बोल दी, बड़ी आसानी से बोल दी, लेकिन जब राजस्थान पुलिस पहले मोनू मानेसर को गिरफ्तार करने के लिए आई थी तो इन्होंने राजस्थान पुलिस के ऊपर ही एफआईआर दर्ज कर दी थी। ये देखिए खबर, कंप्लेंट कहती है कि राजस्थान पुलिस की जो टीम है उसने एक्शन लिया against the wife of the accused in the Bharatpur double murder case which caused to the loss of her baby. ये कह के हरियाणा पुलिस ने उनके ऊपर एफआईआर कर दी। कम से कम 30-40 पुलिस वाले थे राजस्थान पुलिस की तरफ से जिनके ऊपर इस पूरे केस में जब मोनू मानेसर को गिरफ्तार करने आई थी राजस्थान पुलिस, तब इन्होंने एफआईआर दर्ज कर दी थी। और अभी ये क्या बोल रहे हैं, देखिए झूठ पकड़ा गया इनका। उसके बाद देखिए किस किस तरह के कितने कितने लोगों ने वीडियोस डाले हैं। ये देखिए हिंदुत्व वॉच नाम से ट्विटर हैंडल है जिसने ये सबसे पहले आपके सामने रखा।
कि few hours before violence erupted in Haryana, Surendra Jain, General Secretary of Vishwa Hindu Parishad, was present at Nuh's Nalhar Mahadev Mandir, where he delivered hate speech against Muslims in Mewat. We have obtained video of his speech. और सुप्रीम कोर्ट कहता है कि कहीं पे भी हेट स्पीच ना होने पाए, सबको जो करना है करने दो, हेट स्पीच ना होने पाए, उनकी वीडियो बनाओ। अरे क्या होगा जब वो हेट स्पीच दे ही देंगे, सोशल मीडिया से सब फैल जाएगा, उसके बाद ये हालत हो जाते हैं। और उसके बाद इसमें से निकल के after the eruption of violence Bajrang Dal का जो लीडर है नीरज वत्स, उसने दोबारा से एक लाइव किया फेसबुक पर और अपने सभी सपोर्टर्स को ऑर्डर किया कि वो मुसलमानों को टारगेट करे स्टेट के अलग-अलग पार्ट्स में। खुद लल्लन टॉप की खबर देखिए आप, तलवार, बंदूक और हथियार लहराते हुए रैली निकाल रहे थे। नूह में मुस्लिम पक्ष ने तस्वीरें दिखाते हुए दंगे के पीछे की क्या कहानी बताई है, आप देखिए।
ये हथियार भी साथ लाए थे अपने।
सारे हथियार थे उनके पास। जैसे हमें तो सोशल मीडिया
तलवार बंदूक सब चीज़ वो गेले लाए थे।
हाँ सारी चीज़ें थी उनके पास।
हाँ, उनको लहराते हुए आ रहे थे वो जब ये हाँ
ये कल का वीडियो है?
हाँ कल के ये सारे
कल का वीडियो है।
कल नूह का ही वीडियो।
हैं?
ये कल नूह में वीडियो था जो सोशल मीडिया पर चल रहा था तभी जब पंगा हुआ था।
ये नल्लड़ रोड का ये जी है। ये नल्लड़ रोड मेडिकल रोड मेन पॉइंट था उसी जगह का ये वीडियो।
इसके अलावा आप जरा ये तस्वीर देखिए, ये वीडियो देखिए, एक छोटी सी दुकान ये आदमी चला रहा था अपनी। इसका धर्म मत देखिए, इनकी वेशभूषा मत देखिए, ऐसे न जाने और दूसरी तरफ के भी और कितने लोग होंगे। ये एक आपके सामने प्रतीक है बताने के लिए कि ये पूरी हिंसा में एक गरीब कैसे पिसता है, इसका क्या कसूर था। लगातार सोशल मीडिया के हवाले से जिस तरह की प्रोवोकेशन वायलेंस होने से पहले से ही, यात्रा के शुरू होने से दो तीन दिन पहले से ही शुरू हो चुकी थी, वायलेंस होने के बाद भी होनी शुरू हो गई थी। ये लगातार उकसाने की जो कोशिश थी, इसमें कौन-कौन लोग शामिल थे और किसकी तरफ से हुआ, जो ये सवाल खुद नरेंद्र मोदी के अपने मंत्री, उनकी पार्टी के सांसद और मंत्री ये पूछ रहे हैं कि आखिर ये तो बताएं कि जो प्रोसेशन था, जिसको रिलीजियस कहना चाहिए, जो कि रिलीजियस प्रोसेशन के नाम पर आपने चलाया था, उसके अंदर लाठी डंडे और तलवारें आखिर कर क्या रही थी। तो यहां से बात लाठी डंडे और तलवार की नहीं है, बल्कि गन्स भी हैं। उन गन्स को देखते हुए और इस वीडियो को देखते हुए, इनकी पहचान करते हुए, क्या हरियाणा की सरकार, हरियाणा की पुलिस और हरियाणा की नाकाम खट्टर सरकार कोई कार्रवाई कर रही है? वीडियोस तो आपके सामने हैं। और अब मैं सीधा सवाल यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से भी पूछना चाहती हूं, ये आप हरियाणा वाली आग अपने राज्य में क्यों लगने दे रहे हैं? ये हमको नोएडा में, जैसे गुड़गांव में देखने को मिला, हमको नोएडा में ये इस तरह की चीजें, इस तरह की तस्वीरें, ऐसे प्रोसेशन देखने को क्यों मिल रहे हैं? धारा 144 का मतलब क्या हुआ? धारा 144 का मतलब हुआ तीन चार से ज्यादा लोग एक तरफ इकट्ठा नहीं हो सकते। जरा देखना, काउंट करके बता दीजिए कि इसमें कितने हैं, अगर आप काउंट कर सकें इस वीडियो में से। धारा 144 वो है जिसका हवाला देकर दिल्ली पुलिस ने तो मुझे डिटेन कर लिया था, मेरे कपड़े फाड़ दिए थे। और उस धारा 144 के लगे होते हुए यूपी में यह करने क्यों दिया जा रहा है? योगी जी, इसीलिए आपसे लगातार सवाल होते हैं जब ये बायसनेस आपकी दिखाई देती है। आप सूबे के मुख्यमंत्री हैं, किसी धर्म के मुख्यमंत्री नहीं है। धर्म के मुख्यमंत्री आपको बनना है तो आप मठ में जाइए ना सर। सूबे के मुख्यमंत्री हैं तो सबकी सुरक्षा का ध्यान, लॉ एंड ऑर्डर का ध्यान आपको रखना पड़ेगा। फिर आप अपने धर्म आपका पर्सनल मैटर है। जिस चीज को लेके इस वक्त हरियाणा में मनोहर लाल खट्टर की सरकार की किरकिरी हो रही है, ऐसा ही कुछ आप चाहते हैं कि हो यहां पर? नोएडा वासी होने के नाते मैं आपसे सवाल पूछ रही हूं कि आखिर धारा 144 लगते हुए यह सब कुछ मेरी सिटी में होने क्यों दिया जा रहा है?